Hello friends and dear students, आज का हमारा टॉपिक है promethazine hydrochloride और इस वीडियो में हम इस ड्रग का structure, इसकी Synthesis और कुछ कॉमन Uses जो हैं वो detail में सब कुछ देखेंगे। मैं हूं Dr. Parjanya Shukla, चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि हम लोग अभी तक बात कर रहे थे H one antagonist की, तो बिल्कुल उसी, उसी क्रम में इसकी भी बात करेंगे। It is also of first generation H one antagonist drug and इसको हम कह सकते हैं H one antihistaminic drug. ये जो ड्रग है वो सेलेक्टिवली ब्लॉक करती है पेरिफेरल एच वन receptors को और डिमिनिश करती है, यानी कि उसके जो इफेक्ट्स हैं Histamine के उसको क्या करती है, कम करती है। ये ड्रग आसानी से ब्लड ब्रेन बैरियर को भी क्रॉस कर सकती है और एच वन receptors जो कि सी एन एस के अंदर हैं उनको भी क्या करती है, ब्लॉक करेगी या एंटीगोनिस्ट एक्टिविटी जो है वो वहाँ पर भी दिखाएगी, जिसकी वजह से एंटीमेटिक, सिडेटिव या लोकल एनेस्थेटिक प्रॉपर्टीज जो है वो इस ड्रग के अंदर पाई जाती हैं। केमिकल क्लासिफिकेशन की बात करें इस ड्रग की, तो ये एक फिनोथायाजीन डेरिवेटिव है, किसका, इथाइलिन डाइअमीन एनालॉग का, ऑफ the हमारे एच वन एंटागोनिस्ट जो ड्रग्स होती हैं उनका एक क्लासिफिकेशन है उसके अंतर्गत। तो सबसे पहले बात करते हैं इस, इसके structure की। तो फिनो, जैसे मैंने पहले ही कहा कि it is a phenothiazine derivative of ethylene diamine analogue. तो इसका जो नाम है आई यू पी ए सी उसको देखते हैं, उसी के हिसाब से structure बनाएंगे। That is N N dimethyl, यानी कि नाइट्रोजन के ऊपर दो मिथाइल ग्रुप लगा हुआ है, फिनोथायाजीन वन ऑयल प्रोपेन अमीन। तो यानी कि यहाँ पर आपको तीन जो है, तीन कार्बन की एक चेन मिलने वाली है प्रोपेन वाली, ठीक है, और यहाँ पर एक एमाइन ग्रुप मिलने वाला है और फिनोथायाजीन जो है वो रिंग मिलने वाली है। तो चलिए इसको हम लोग बना डालते हैं। तो सबसे पहले हम बनाएंगे यहाँ पर फिनोथायाजीन रिंग। फिनोथायाजीन रिंग का मतलब होता है एक तीन जो है रिंग का सिस्टम है जिसमें कार्बन को रिप्लेस कर दिया है बीच वाली रिंग में सल्फर ने और नाइट्रोजन ने, that is फिनोथायाजीन। अब इसी पे यहाँ पे हाइड्रोजन होना चाहिए, बस हाइड्रोजन की जगह पर क्या लगा हुआ है, ये पूरा का पूरा ग्रुप जो है हमने लगा दिया, that is C H two C H. और एक चीज़ याद देना है कि ये एक आ, कुछ ऐसी ड्रग्स में से आता है जहाँ पे ब्रांच जो है हमें आ, ब्रांच जो है वो चेन मिल रही होती है। ज़्यादातर ड्रग्स में ब्रांच चेन नहीं होती क्योंकि एक्टिविटी कम हो जाती है, जैसा कि हमने सार में पिछले वीडियो में डिस्कस किया था। बट ये एक एक्सेप्शनल ड्रग है तो हमने यहाँ पर इसका structure बना लिया। ये है structure of promethazine, जहाँ पे आपको दिख रहा है कि एक सी एच टू है, सी एच है और सी एच थ्री, ये हमारी प्रोपेन जो है वो चेन बन रही है और इसी कार्बन पे हमारा क्या लगा हुआ है, N N dimethyl amine group जो है वो लगा हुआ है, ठीक है। तो ये ड्रग है हमारी promethazine. अगर आपको हाइड्रोक्लोराइड देखना है तो आप इसी में यहाँ पर एच प्लस जोड़ दीजिए और इसके साथ जो है सी एल माइनस, तो इसका आयनाइजेशन हो जाएगा और ड्रग जो आपको मिल जाएगी promethazine hydrochloride मिल जाएगी। तो अब देख लेते हैं इसके कुछ Uses के बारे में बात कर लेते हैं, then इसकी Synthesis देखेंगे। जैसा कि मैंने पहले कहा ये एक एच वन antihistaminic drug है और ये एक इसीलिए एंटी एलर्जी के तरीके से या एलर्जी की कंडीशन में हम लोग यूज़ कर सकते हैं इस ड्रग को।
सिडेटिव भी है क्योंकि सी एन एस में पार कर जा रही है ब्लड ब्रेन बैरियर को, सी एन एस पे जाकर के एच वन जो receptors हैं उनको रिसेप्ट क्या कर रही है, ब्लॉक कर रही है, जिसकी वजह से ये सिडेटिव एक्शन भी शो करती है। लोकल एनेस्थेटिक के तरीके से यूज़ कर सकते हैं, एनाल्जेसिक एक्टिविटी भी हो सकती है और एंटीमेटिक भी हो सकती है। सब कुछ सी एन एस में जाने की वजह से ऐसा हो रहा है। और कुछ जगहों पर ये कोट है कि it is a antiviral properties also. और अभी कुछ लेटेस्ट स्टडीज़ में ये भी बताया जा रहा है कि जो कोरोना वायरस है, that is not novel corona virus जो भी आया वो नहीं, जो पुराने कोरोना वायरसेस हैं उनके ऊपर भी कुछ अपनी एक्टिविटी जो है वो ये ड्रग शो कर पाती है। तो अब देखते हैं हम लोग इसकी Synthesis.
Promethazine की जो सबसे पहले Synthesis में हम लोग इसमें शुरू करते हैं वो फिनोथायजीन का सबसे पहले Synthesis करते हैं with the help of diphenylamine और सल्फर के साथ। उसके बाद उसका रिएक्शन कराते हैं one chloro two dimethyl amino propane के साथ टू ऑब्टेन द promethazine. केवल दो स्टेप की ये रिएक्शन है। तो सबसे पहले हम लोग लिख लेंगे यहाँ पर, हम फिनोथायजीन की Synthesis करेंगे with the help of diphenyl amine. Diphenyl amine ले लेनी है, इसकी रिएक्शन करानी है सल्फर के साथ in the presence of A L C L three या फिर आयोडीन, ठीक है। इसकी जब रिएक्शन आप कराओगे तो जो सल्फर है वो यहाँ पर आ जाएगा और एक साइक्लाइजेशन हो जाएगी, एक फिनोथायजीन का जो है वो रिंग यहाँ पे बन जाएगा, ठीक है। यहाँ पे सल्फर बीच में आ गया, बाकी सब कुछ वैसे ही है। यहाँ पे हाइड्रोजन था तो हाइड्रोजन यहाँ पे भी रहेगा। अब हम लोग इसी जो आपका फिनोथायजीन बन रहा है इसी की रिएक्शन हम लोग कर, करानी है one chloro two dimethyl amino propane के साथ। तो सिंपल सा structure है इसका, ठीक है। इसको इस प्रकार से आप बना लीजिए। एंड then इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं, चाहे तो आप इसकी it is one chloro two dimethyl amino propane. अब इसमें जो आप नंबरिंग कर सकते हैं, जो प्रोपेन रिंग है आपको दिख रही है, चेन दिख रही है एक दो तीन कार्बन की, उसकी नंबरिंग जो है जहाँ से क्लोरो ग्रुप लगा उधर से आप कर लीजिए, तो वन टू और थ्री, ठीक है। तो यहाँ पे दूसरे नंबर पे क्या है, वह डाईमिथाइल अमीनो लगा हुआ है और पहले नंबर पे क्लोरो है। तो सिंपल सी चीज़ हो जाएगी। अब जो हमारा फिनोथाइजीन है वहाँ से हाइड्रोजन और जो हमारा ये कंपाउंड है यहाँ से क्लोरीन, इन दोनों को एक साथ निकालेंगे हाइड्रोक्लोरिक एसिड के रूप में, एच सी एल जो है वो बाहर हो जाएगा, ठीक है। और ये पूरी की पूरी जो चेन है आपकी ये जुड़ जाएगी कहाँ पर, हमारे नाइट्रोजन के ऊपर, जो कि फिनोथाइजीन का नाइट्रोजन है उसके ऊपर ये जुड़ जाएगी और आपको आपकी ड्रग जो है वो मिल जाएगी। तो जोड़ दीजिए यहाँ पे C H two C H C H three N C H two C H three, ठीक। तो ये जो रिंग थी वो यहाँ पे जुड़ गई, that is your promethazine. अगर आप चाहें तो इसकी रिएक्शन फिर से एच सी एल के साथ करा सकते हैं promethazine की, तो बिल्कुल वही structure, सेम structure बन जाएगा, उसमें structure में कोई प्रॉब्लम नहीं है। केवल क्या होगा, जो आपका H प्लस है वो नाइट्रोजन के साथ जा करके नाइट्रोजन के ऊपर चार्ज बना सकता है, या H प्लस के रूप में आप लिख सकते हैं, और जो क्लोरीन है वो सी एल माइनस के रूप में बाहर मिल जाएगी, यानी आयनिक फॉर्म में आपको मिल जाएगा, that is known as promethazine hydrochloride. तो चाहे एक बार और देख सकते हैं इसको। सबसे पहले डाई डाइफिनाइल एमीन के साथ सल्फर की रिएक्शन कराते हैं एल सी एल थ्री या आयोडीन के प्रेजेंस में फिनोथायजीन बन जाता है, उसकी reaction one chloro two dimethyl amino propane के साथ आप कराते हो, N A N S two और एन ए ओ एच के प्रेजेंस में एच सी एल बाहर निकलता है, प्रोथायजीन बनता है, एच सी एल के साथ कराएंगे promethazine hydrochloride बनेगा। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट बॉक्स में पूछिएगा, मैं आंसर करने की कोशिश करूंगा।